सभी साथियों को जय हिंद। मैं आपका साथी Dr. Ashok sharma एक बार फिर से आप सब लोगों के साथ आज की इस क्लास में यह भी एक के मैराथन क्लास होने वाली है, लंबी क्लास होगी। आज की इस क्लास में हम प्रेपोजिशन के जितने भी questions RPSC first grade, RPSC second grade के जो पुराने एग्जाम्स हुए हैं, सभी एग्जाम्स में प्रेपोजिशन के जितने भी क्वेश्चंस पूछे हुए हैं सबको समझने का प्रयास करेंगे ताकि आपको एग्जाम में एक बड़ी हेल्प मिल सके, प्रेपोजिशन का जो डर है वो आपका निकल जाए और बहुत अच्छी एक क्लास होने वाली है। क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि जो भी candidates English grade second, REET Mains के कोर्सेस या फिर टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हो, बहुत शानदार अद्भुत टेस्ट सीरीज हैं, तो आप प्ले स्टोर से विनर्स वर्ल्ड एप्लीकेशन डाउनलोड कर लें। वहां आपको सभी प्रकार के कोर्सेस उपलब्ध हो जाएंगे और कोई भी जानकारी आप चाहते हो, कोर्स से रिलेटेड कोई भी जानकारी आपको चाहिए तो आप इस व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करके पूछ सकते हैं। अब आते हैं अपन अपने क्वेश्चंस में। Preposition revision marathon class, previous years and practice questions शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके पास है, फटाफट आंसर कर दीजिएगा। We will start six o'clock in the morning. एक प्रेपोजिशन तो देखो यहां यूज किया हुआ है, in the morning, in the evening, वहां इनका प्रयोग किया जाना चाहिए। यहां आपके पास सिक्स ओ क्लॉक लिखा हुआ है तो यहां आपको किसका प्रयोग करना चाहिए? एट सिक्स ओ क्लॉक का प्रयोग करना चाहिए। किसका प्रयोग करते हैं? एट सिक्स ओ क्लॉक। आसान सा क्वेश्चन है, इससे संबंधित और कौन-कौन से क्वेश्चन हो सकते हैं, जैसे at sunset, at sunset, sunset के लिए भी किसका प्रयोग करते हैं? एट का प्रयोग करते हैं। At dawn, D A W N, at dawn ये होता है सुबह का समय, इसके लिए भी किसका प्रयोग करते हैं? एट का प्रयोग करते हैं। एट नून, इसके लिए भी किसका प्रयोग करते हैं? एट का प्रयोग करते हैं। At Christmas, at Christmas, C H R I S T M A S, इसके लिए भी किसका प्रयोग करते हैं? एट का प्रयोग करते हैं। At full speed, at full speed, इसके लिए भी किसका प्रयोग करते हैं? एट का प्रयोग करते हैं। कोई न कोई एग्जाम्पल आपको एग्जाम में मिल जाएगा। At full speed, at normal speed, N O R M A L, at normal speed, at office, आप समझ जाएंगे। जिसका प्रपोजिशन पढ़ा है वो समझ जाएगा कि एट क्रिसमस का प्रयोग कैसे करना है, एट फुल स्पीड का प्रयोग कैसे करना है, एट नॉर्मल स्पीड का प्रयोग कैसे करना है, at office, at office, at bus depot, at bus depot, D E P O T, at airport, at home, at home, at home एक इडियम भी है, एट होम कंफर्टेबल स्थिति के लिए। तो इस प्रकार के जो प्रयोग हैं वो किसके लिए करते हैं, एट के लिए किया जाता है। समझ में आ गई बात भाई? चलो और देखिएगा, कुछ वर्ब्स हैं जिनके साथ फिक्स प्रीपोजिशन एट का प्रयोग किया जाता है, उनको भी एक बार देख लेते हैं, क्योंकि आज की इस क्लास के बाद प्रेपोजिशन का जो डर है आपके अंदर, बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि सर प्रेपोजिशन में दिक्कत है, प्रेपोजिशन का डर है, पता नहीं कहां से क्या क्वेश्चन पूछ लेंगे। आज हम लगभग 100 क्वेश्चंस करेंगे, तो 100 क्वेश्चन भी वे होंगे जो RPSC First Grade में, Second Grade में या अन्य किसी एग्जाम्स में पूछे हुए हैं। तो आपको एग्जाम का एक लेवल पता चल जाएगा किस लेवल के क्वेश्चंस पूछते हैं। हम बता रहे थे आपको सरप्राइज के साथ, S U R P R I S E, surprise के साथ किसका प्रयोग करते हैं, एट का प्रयोग करते हैं यदि वो पैसिव वॉइस में हो तो। Annoy, A double N O Y, annoy के साथ एट का प्रयोग करते हैं यदि वो पैसिव वॉइस में हो तो। लुक का प्रयोग look at, stare at, S T A R E, stare at, ये सब एट के प्रयोग है। लुक यानी देखना, स्टेयर यानी भी घूर घूर कर देखना। समझ में आ गई बात? Don't stare at me, don't stare at me, मेरे ऊपर घूर घूर कर मत देखो। I was surprised at her behaviour, तो एट हर बिहेवियर होगा। समझ में आ गई बात भाई? तो ये हमारा पहला क्वेश्चन था जिसको हमने ठीक ढंग से सॉल्व करने का प्रयास किया। आगे चलते हैं, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दूसरा क्वेश्चन जो आपका है वो ये है आपकी स्क्रीन पे, ये second question, this book was written a quill pen. Quill का मतलब होता है जो, अ, पुराने जमाने में पंख वगैरह जो होते थे उनको तोड़ के जो कलम बनाई जाती थी, जिससे पुराने जो ऋषि महात्मा थे वो लिखा करते थे, उस प्रकार के पेन को क्या कहते हैं, क्विल पेन कहते हैं। बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, कंफ्यूज रहता है, क्या लिखना चाहिए, विद लिखना चाहिए। क्या लिखना चाहिए भाई, विद लिखना चाहिए। ठीक है, this book was written with a quill pen. Pen के साथ आपको किसका प्रयोग करना है, विद का प्रयोग करना है। लॉजिक ये होता है कि इंस्ट्रूमेंट के लिए, किसके लिए बेटा, इंस्ट्रूमेंट के लिए विद का प्रयोग किया जाता है। अब इसके बाद जो दो क्वेश्चन हैं वो आपको कंफ्यूज में डाल सकते हैं। एक लिखा होता है इन इंक, इन इंक, ठीक है, तो इंक के लिए आप क्या लिखेंगे, इन लिखेंगे, चाहे वो ग्रीन इंक हो, ब्लू इंक हो, ब्लैक इंक हो, कोई भी हो, तो आप क्या लिखेंगे, in ink. We are asked to sign in ink.
We were asked, A S K D, we were asked to sign, S I G N, we were asked to sign the paper, sign the paper in, in ink, in ink लिखेंगे। यहां भी एक बात समझना, साइन ऑन द पेपर नहीं होता है, ध्यान रखना ये भी फटाफट। We were asked to sign on the paper नहीं होगा, साइन के बाद प्रेपोजिशन नहीं आता है, इसलिए ये ध्यान रखेंगे नहीं आएगा। और यहां आपको लिखना है इन इंक लिखेंगे। एक बात और समझ लीजिएगा, पेंसिल के साथ भी किसका प्रयोग करते हैं, इन का प्रयोग करते हैं। ये फ्रेजेज होती हैं, इन इंक, इन पेंसिल, तो डरने की कोई जरूरत नहीं। पेंसिल के साथ बहुत जगह आपको विद भी लिखा हुआ मिल सकता है, लेकिन आपको एग्जाम में क्या लिखना है, इन इंक। यदि इंक और इन इंक लिखेंगे और इन पेंसिल लिखेंगे, P E N C I L, ये सही फ्रेजेस ये हैं, तो इसलिए आप इनका प्रयोग करेंगे। समझ में आ गई होगी बात भाई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं आगे। Question number 3, there was a passage the two houses. थोड़ा जो फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन है उस पर भी थोड़ा ध्यान रखा करो। ये पैसेज होता है, पैसेज नहीं होता है। इसका मतलब होता है रास्ता। There was a passage the two houses, दो घरों के बीच एक पैसेज था, तो इसके लिए किसका प्रयोग कर देंगे, बिटवीन का प्रयोग कर देंगे। दो के लिए किसका प्रयोग करते हैं, बिटवीन का प्रयोग करते हैं। Distribute these sweets between Shyam and Ramesh, किसका प्रयोग कर देंगे भाई, बिटवीन का प्रयोग कर देंगे, between Ram and Ramesh. Clear बात है, दो के बीच में। कई बार बिटवीन का प्रयोग दो से ज्यादा के लिए भी होता है क्या? हाँ, बिटवीन का प्रयोग दो से ज्यादा के लिए कब होता है? जब किसी प्रकार की कोई बाउंड्रीज शेयर की गई हो, जहां किसी प्रकार का कोई वास्तव में विभाजन नहीं होता हो। The treaty was signed between all the five nations. देखिए ऐसे लिखेंगे, the treaty, T R E A T Y, treaty का मतलब होता है संधि, ट्रीटी का मतलब होता है संधि। The treaty was signed, S I G N E D, signed between, between all the five nations, between all the five nations, सभी पांच राष्ट्रों के बीच क्या की गई, संधि को साइन किया गया। ऐसा नहीं है कि संधि के जो क्लॉज थे एक से लेके पांच तक क्लोज पे पहले वाले ने साइन कर दिए, दो से लेके आठ तक तीसरे वाले ने, दूसरे वाले ने, ऐसे नहीं ना, सभी ने पूरी संधि पे साइन किए। ऐसी स्थिति में बिटवीन का प्रयोग भी किया जा सकता है, किसके लिए, मोर देन टू के लिए, ध्यान रखेंगे। अदरवाइज बिटवीन का प्रयोग किसके लिए करते हैं, दो के लिए करते हैं, जैसा कि यहां लिखा हुआ है। चलो भाई नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं।
आप लोग भी फटाफट आंसर करते जाइएगा, जितना जल्दी आप लोग करेंगे आपका समय बचेगा, क्योंकि ये रिवीजन क्लास है, इसलिए इसमें जितना ज्यादा रिवीजन कर लोगे उतना ज्यादा आपको एग्जाम में कॉन्फिडेंस मिलेगा, आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर होंगे। Yes, those three man quarrelled. Quarrel का मतलब होता है झगड़ना, देमसेल्फ वो बिटवीन दो के लिए था और ये किसके लिए है, दो से ज्यादा के लिए है। तो क्या हो जाएगा इसमें, अमंग हो जाएगा, ए एम ओ एन जी। ये किसी बात पर लड़ते हैं तो क्या लिखेंगे, ऑन के लिए लिख देंगे। ये भी हो गया अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। He came and sat me. ये वे सारे क्वेश्चंस हैं जो एग्जाम में पूछे हुए हैं, और एग्जाम में भी कौन से, RPSC first grade, second grade, तो लगभग इसी प्रकार के क्वेश्चन सभी एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, इसलिए डरने की, घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। आपको जितना पढ़ाया गया है उसको ठीक ढंग से रिवाइज कर लीजिएगा, फिर आपको एग्जाम में कोई नहीं रोक सकता है। ही केम एंड सेट, वह आया और बैठा, मी मेरे पास, पास की अंग्रेजी होती है beside. He came and sat beside me, B E S I D, beside यानी होता है के पास में। She was sitting beside her parents, she was sitting, S I double T I N G, she was sitting beside her parents, वो अपने पेरेंट्स के पास बैठी थी, P A R E N T, she was sitting beside her parents. समझ में आ गई भी, बिसाइड यानी के पास में। इसी प्रकार का एक शब्द और होता है besides, B E S I D E S, besides भी प्रेपोजिशन होता है। बिसाइड्स का मतलब के अतिरिक्त। इसमें देखो ये एस क्या है, अतिरिक्त है, तो इसका मतलब होता है के अतिरिक्त। बिसाइड्स का मतलब क्या होता है बेटा, के अतिरिक्त। इसके अलावा, besides this I do this also, ठीक है। बिसाइड्स टीचिंग द स्टूडेंट्स, बच्चों को पढ़ाने के अलावा I help them, मैं उनकी सहायता भी करता हूं। तो क्या हो गया वो, बिसाइड्स हो गया। समझ में आ गई भाई, के अतिरिक्त होता है, ये हमें समझ में आ गया। अब चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे, he has been ill Tuesday last, क्या लिखेंगे, फटाफट आंसर करते जाइएगा। विद इन का प्रयोग नहीं होता है यहां, विद इन समय बताता है। Within five days I have to complete this, within five days I have to complete this, I have to complete this, C O M P L T, I have to complete this within five days, पांच दिन के अंदर अंदर, विद इन five days, पाँच दिन के खत्म होने से पहले पहले, within five days. I will be back here within three hours, मैं तीन घंटे में वापस यहाँ आ जाऊँगा। I will teach you preposition within two hours, I can teach you prepositions within two hours, दो घंटे में हम पढ़ सकते हैं, ये विद इन है। बाई, बाई का मतलब होता है तक, बाई का मतलब क्या होता है? तक, अगले मंडे तक। We will have completed this by next Monday, we will have completed this by next Monday. By का प्रयोग जब समय के अर्थ में किया जाएगा, समय के साथ किया जाएगा, तब वो तक के अर्थ में होता है। You have to deposit your fee by Monday. I have to get back by nine o'clock, नौ बजे तक के अर्थ में होता है। एट का मतलब होता है fix point, at nine o'clock, at six o'clock, जैसा हमने पहले सेंटेंस में देखा था। और सिंस का मतलब होता है से, सिंस का मतलब क्या होता है? से, कब से। He has been ill, वह क्या है? बीमार है। सिंस थर्सडे लास्ट, क्या लिखेंगे अपन इसमें? Since Thursday last. Has been जो है ये कौन सा टेंस है? कई बार एग्जाम में टेंस पूछते हैं, क्या पूछते हैं बेटा? टेंस पूछ लेते हैं कि टेंस है कौन सा, ये पूछते हैं आपको एग्जाम में। तो आप बताएँगे कि ये जो टेंस है ये आपकी हैज जो है ये हेल्पिंग वर्ब है और बीइंग जो है ये मेन वर्ब है। This is what बेटा, this is main verb. Has के साथ जो मेन वर्ब आती है वो पास्ट पार्टिसिपल होती है, यानी third form of the verb होती है। और जो third form of the verb has के साथ आए तो वो टेंस कौन सा होता है? वो आपका टेंस होता है प्रेजेंट का परफेक्ट। क्लियर है? अभी हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि कम से कम समय में आपको ज्यादा से ज्यादा चीजें बताई जाएँ, इसलिए स्पीड थोड़ी ज्यादा रहेगी क्योंकि मैराथन क्लास है, रिवीजन क्लास है। आप लोग भी चाहेंगे कि थोड़ी स्पीड ज्यादा रहे ताकि चीजों को अच्छे से कवर किया जा सके। समझ में आ गई भैया? थर्सडे लास्ट, तो क्या लिख दिया हमने? सिंस लिख दिया। नेक्स्ट देखिएगा, ये हमारा सिक्स था। सेवन नंबर क्वेश्चन देखिएगा। All of us were surprised his attitude. All of were surprised, surprise के बाद में क्या आना चाहिए? एट आना चाहिए। एग्जामिनर थोड़ा ट्रिकी हो सकता है, जैसे हार ये सेंटेंस यदि आपका एक्टिव वॉइस में होता, ये देखिएगा पैसिव वॉइस में है, Be plus third form, ये किसमें है? पैसिव वॉइस में है। अगर यही सेंटेंस आपका एक्टिव वॉइस में होता तो ये एक ट्रांजिटिव वर्ब है। सरप्राइज कैसी वर्ब है? ट्रांजिटिव वर्ब है। S U R P R I S E, surprise is a transitive, T R A N S I T. Transitive verb जो होती है वो अपने साथ सीधा ऑब्जेक्ट लेती हैं, क्या नहीं लेती हैं? प्रेपोजिशन नहीं लेती हैं। तो क्या लिखेंगे हम इसमें? Her, her attitude, A double T I T U D, her attitude surprised me, S U R P R I S D, her attitude surprised me. अगर यहां आपको दे दिया जाए या यहां दे दिया जाए तो किसी प्रकार की कोई प्रेपोजिशन की गुंजाइश नहीं है। इसलिए ऐसे रट्टे मत मार के जाओ कि प्रेपोजिशन सरप्राइज के साथ एट आता है, सरप्राइज के साथ एट आता है, नहीं भी आता है। कब नहीं आता है? जब सेंटेंस आपका एक्टिव वॉइस में हो। उसी प्रकार से एक वर्ड होता है annoy, A double N O Y, annoyed, ठीक है। Her behaviour annoyed me, annoyed का मतलब होता है नाराज करना, उसके व्यवहार ने मुझे नाराज किया। I was annoyed at, अगर पैसिव में लिखेंगे तो क्या बन जाएगा? I was annoyed, A double N O Y E D, I was annoyed at her behaviour. Clear हो गई बात भी? तो किसका प्रयोग करेंगे हम यहां? एट का प्रयोग करेंगे। चलो अभी आगे बढ़ते हैं। Question number eight, question number eight, he congratulated him, he congratulated him on his success, he congratulated him on his success. बहुत साधारण सा सेंटेंस है, कोई डरने की आवश्यकता नहीं है। क्या लिखेंगे अपन यहां? ऑन लिखेंगे, ठीक है। ऑन का प्रयोग और कहां कहां हो सकता है? डिपेंड के साथ क्या होता है? ऑन होता है। Depend, D E P E N D, depend के साथ क्या होता है बेटा? ऑन होता है। उसके बाद में rely, R E L Y, rely के साथ ऑन होता है। Insist, I N S I S T, insist के साथ क्या होता है? ऑन होता है। कोई एग्जाम में क्वेश्चन आए तो देख लेना इस प्रकार का। नेक्स्ट चलते हैं भाई। We were invited to, invited के बाद आपको क्या लिखना है? टू लिखना है। लेकिन इनवाइट अपने बाद ऑब्जेक्ट भी लेती है तो वहां आपको प्रेपोजिशन लगाने की जरूरत नहीं है। जैसे we invited them, we I N V I T D, we invited them. अब यहां आपको हिम लिख दो, देम लिख दो, एक ही बात है। We invited them, तो यहां आपको किसी भी प्रकार के प्रेपोजिशन की आवश्यकता नहीं है। लेकिन we invited them to dinner, ये हो सकता है, टू डिनर हो सकता है, टू टी पार्टी हो सकता है, टू टी हो सकता है, अकेला टी हो सकता है, टू टी पार्टी हो सकता है, टू मीटिंग हो सकता है, ठीक है।
to the meeting, ठीक है। तो ये आपको क्या लिखना है, टू लिखना है, लेकिन यहाँ आपको कोई प्रेपोजिशन नहीं लिखना है। ऑन हर बर्थडे, यहाँ देखिएगा इसके लिए किसका प्रयोग किया हुआ है, ऑन का प्रयोग किया हुआ है। नेक्स्ट चलते हैं भाई, question number 10, we should not interfere in. Interfere का मतलब होता है हस्तक्षेप करना। देखो फिक्स प्रेपोजिशन है जो लगभग एग्जाम में पूछी जाती हैं, उनमें ही एक ये है। इंटरफेयर का मतलब क्या होता है, हस्तक्षेप करना। इसके साथ कौन से प्रेपोजिशन का प्रयोग होता है, इन प्रेपोजिशन का प्रयोग होता है। We should not interfere in other people's life, दूसरे लोगों की जिंदगी में हमें हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। तो क्या लिखा हमने यहाँ, देखो पीपल जो है ये प्लूरल है, लेकिन इसका एंड जो है वो एस के साथ नहीं हो रहा है, इसलिए इसके साथ क्या लगा दिया, अपोस्ट्रोफी एस लगा दिया। अदरवाइज प्लूरल के साथ अपोस्ट्रोफी तो लगाते हैं लेकिन एस नहीं लगाते। बॉयज स्कूल लिखते हैं, क्या लिखते हैं, बॉयज स्कूल लिखते हैं, क्योंकि ये देखिएगा प्लूरल है इसलिए वापस एस नहीं लगाते, लेकिन ये है तो प्लूरल, लेकिन इसकी साउंड किससे एंड नहीं हो रही है, से से एंड नहीं हो रही है, तो हिसिंग साउंड से नहीं हो रही है, तो वापस वहाँ लगा दिया। चलो ये तो एक अलग बात थी। Question number 11, the building was soon covered. Cover के साथ विद फिक्स प्रपोजिशन होता है। कवर के साथ क्या होता है, विद होता है, कवर्ड विद, ठीक है। कवर जहाँ कहीं भी आपको मिले आप क्या लगा देना, विद प्रेपोजिशन लगा देना। The building was soon covered with flames, building जो है जल्दी ही लपटों से घिर गई। कवर का मतलब होता है घिर जाना, और फ्लेम्स क्या होती हैं, लपट होती हैं, आग की जो लपट होती है। ऐसा लग रहा है कि बिल्डिंग में आग लग गई और उसका कोई वर्णन है, तो उसी लिए क्या कहा हुआ है, कवर्ड विद लिखा हुआ है, कवर्ड विद लिखा हुआ है। Cover this, cover this body with cloth, ठीक है, cover this article with cloth, तो क्या लिखेंगे अपन, विद लिखेंगे। आपको एग्जाम में इस प्रकार के क्वेश्चंस मिलेंगे तो हो सकता है देखी हुई चीज, सुनी हुई बात याद रह जाती है। जब आप चीज को देखते हैं, जब उसको सुनते हैं, तो वहाँ से कोई न कोई बात एग्जाम में क्लिक कर जाती है। इसलिए हमने आपके लिए ये मैराथन क्लास रखी है ताकि आप एग्जाम में बहुत अच्छा स्कोर करके आए और फिर हमें आपके स्कोर से, आपके सिलेक्शन से, आपके उत्साह से, आपके जोश से, आपके जुनून से, आपकी जो प्रतिज्ञा है, आपका जो परिणाम आएगा, उससे हमें बहुत खुशी मिले। बस वही एक प्रयास हम कर रहे हैं। The cat jumped the table, the cat jumped the table, तो क्या लिखेंगे? कैट ने टेबल पे क्या किया? जंप किया। तो क्या लिखेंगे अपने यहां इसमें? अपॉन लिखेंगे। ध्यान रखना, अपॉन के लिए मोशन होना जरूरी होता है। मोशन का मतलब क्या है? गति होना जरूरी होता है। टेबल यहां है और यहां आपकी क्या है? कैट है, और इसने इस पे यहां जंप किया, तो किसका प्रयोग लिखेंगे? अपॉन का प्रयोग लिखेंगे। और यदि उसने यहां से पार करके यहां आ गई, इसके ऊपर से आ गई, तब आप किसका प्रयोग करेंगे? ओवर का प्रयोग करेंगे। समझ में आ गई बात भाई? जब किसी चीज को हम पार कर देते हैं तब किसका प्रयोग करेंगे? ओवर का प्रयोग करेंगे। और जंप करके गति के साथ उस वस्तु उस स्थान पर पहुंच जाते हैं तब किसका प्रयोग करते हैं? अपॉन का प्रयोग करते हैं। तो यहां किसका प्रयोग होगा? अपॉन का प्रयोग होगा। इनटू, बाई, विद इन, इनका कोई लेना देना नहीं है। यदि आप और ढंग से समझना चाह रहे हो तो आपको ये पता होना चाहिए यहां आर्टिकल the का प्रयोग और यहां आर्टिकल the का प्रयोग के कौन से सेंस में है, क्या यहां आर्टिकल the के प्रयोग होने चाहिए या नहीं होने चाहिए, इस बात की जानकारी आपको होनी चाहिए। नेक्स्ट देखिएगा, we should always believe in ourself. हमें हमेशा अपने आप में विश्वास रखना चाहिए। आपको भी अब एग्जाम के नजदीक इस बात की बहुत आवश्यकता है कि आप अपने आप में क्या करें, विश्वास रखें। We should believe, we should always believe in ourself. हमें हमेशा अपने आप पे विश्वास रखना चाहिए, हमें हम अपने फेथ रखना चाहिए। We must have strong faith in God, we must have strong faith in ourself, in God. तो क्या लिखेंगे अपन? इन लिखेंगे। तो क्या आ गया अब इसमें? इन लिखेंगे। We should always believe. Next देखिएगा, एक बात भाई, यदि आप लोगों को चीजें ठीक लग रही हो तो एक बार आप लोगों से आशा रखता हूं मैं कि आप सबके सब बच्चे एक बार क्लास को जरूर से जरूर शेयर करेंगे, ताकि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनको आवश्यकता है और हम उन तक पहुंच नहीं पा रहे हैं, तो ये आपकी जिम्मेदारी बनती है, नैतिक कर्तव्य बनता है कि आप लोग उन तक चीजों को पहुंचाएं। Yes, he threw the ball high up in the air, high up in the air. 2011 में पूछा हुआ है एग्जाम ये, हाई अप ऊपर की तरफ, हाई अप ऊपर की तरफ है। बाकी जो ओवर, अबव और अक्रॉस, इनके अलग मीनिंग होते हैं जो हम चर्चा करते रहेंगे आगे की क्लास में, आज ही क्लास में करेंगे। We should not depend एंटायरली ऑन। थोड़ी देर पहले ही मैंने आप लोगों को बताया था कि डिपेंड के साथ किसका प्रयोग करते हैं, ऑन का प्रयोग करते हैं। रिलाई, रिलाई का मतलब भी किसी पे निर्भर करना होता है, वहाँ भी ऑन का प्रयोग करते हैं। रिलाई के साथ भी किसका प्रयोग करते हैं, ऑन का प्रयोग करते हैं। डिपेंड के साथ भी किसका प्रयोग करते हैं, ऑन का प्रयोग करते हैं। इंसिस्ट के साथ भी किसका प्रयोग करते हैं, ऑन का प्रयोग करते हैं। लेकिन परसिस्ट के साथ इन का प्रयोग करते हैं। P E R S I S T, persist के साथ किसका प्रयोग करते हैं, इन का प्रयोग करते हैं। ध्यान रखना एक जैसे दिखते हैं इंसिस्ट और परसिस्ट। इंसिस्ट के साथ ऑन का प्रयोग और परसिस्ट के साथ इन का प्रयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। He managed to walk the broken bridge. Bridge, bridge आप जानते ही हैं क्या होता है, पुलिया होता है। ब्रोकन टूटा हुआ bridge. He managed to walk across the broken bridge. उसने मैनेज किया क्या करना, इस प्रकार से एक आपका पुलिया जो टूटा हुआ है उसने मैनेज किया अपने आप को कि वो इसके पार चला जाए। अक्रॉस द ब्रोकन ब्रिज है, यहां लिखेंगे अपन अक्रॉस, बिटवीन नहीं आएगा, उसके बीच में थोड़ी ना है, इन नहीं आएगा, एट नहीं आएगा, क्या आएगा, अक्रॉस। अक्रॉस का मतलब होता है from this point to this point, पूरा पार करते हुए। The ball rolled across the ground. The ball, the ball, B A double, the ball rolled across the ground, rolled across, A C R double, rolled across the ground. किसका प्रयोग किया हमने, अक्रॉस का प्रयोग किया गया, ऑल अक्रॉस, ठीक है, पूरे एक स्थान से, मतलब इस छोर से लेके उस छोर तक के लिए किसका प्रयोग करते हैं, अक्रॉस का प्रयोग करते हैं। समझ में आ गई बात भैया? चलो नेक्स्ट देखते हैं question number 16। I can no longer put up his rude behaviour. Preposition में दो तीन चीजों का ध्यान रखना है। प्रेपोजिशन कॉन्सेप्ट वाली पूछते हैं, प्रेपोजिशन फिक्स्ड प्रेपोजिशन पूछते हैं, और उसके बाद phrasal verb is also a part of preposition. Preposition में फ्रेजल वर्ब्स भी पूछी जाती हैं, जैसे ये है पुट अप विद का मतलब होता है सहन करना। पुट अप विद का मतलब क्या होता है, सहन करना। यहाँ आपने यदि कोई और लॉजिक लगाया तो फिर आपका ये आंसर क्या नहीं होगा, सही नहीं होगा। क्या लिखना है यहाँ देखिएगा, I can no longer put up with his, मैं अब और ज्यादा उसके र्यूड बिहेवियर को बर्दाश्त नहीं कर सकता। तो क्या लिखेंगे इसमें, पुट अप विद लिख देंगे। से लुक्स आफ्टर, तो लुक्स अकेला दे देते हैं, आफ्टर छोड़ देते हैं। लुक आफ्टर यानी देखभाल करना, फ्रेजल वर्ब है, तो आफ्टर प्रेपोजिशन भी है, तो लुक देके क्या पूछ सकते हैं, आफ्टर दे सकते हैं, पुट आउट दे सकते हैं बुझाने के अर्थ में, पुट दे दिया और आउट आपको प्रेपोजिशन के रूप में पूछ लिया, ठीक है।
तो इस प्रकार से भी आपसे पूछा जा सकता है। बिल्कुल अपने आप को आप क्या रखेंगे, तैयार रखेंगे। नेक्स्ट सेंटेंस देखिएगा भाई, all of us have been invited. ये क्वेश्चन पहले भी आ चुका है, तो रिपीट हुआ है ये क्वेश्चन, आरपीएससी ने ही रिपीट किया है, तो यहाँ आप देख लेंगे क्या आएगा, टू आएगा। ठीक है, all of us have been invited to tea. Next देखिएगा, she was confident, she was confident, क्या लिखेंगे इसमें, her son success, she was confident of, she was confident of her son success. Next देखिएगा, नेक्स्ट देखिएगा, फिर कौन सा क्वेश्चन आ गया, we were surprised at her sudden decision. Surprise का एक बार पहले भी पूछा जा चुका है, एक बार फिर पूछा हुआ है, क्या लिखेंगे बोलो भाई, we was surprised at her, at his decision है। ठीक है, तो क्या लिख दिया हमने, एट लिख दिया। इसको ज्यादा एक्सप्लेन करने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि पहले हम इसको एक्सप्लेन कर चुके हैं। नेक्स्ट सेंटेंस देखिएगा, they got married 17, they got married 17, they got married at 17। जब किसने 17 साल की उम्र में उनकी शादी हो गई, तब क्या लिखेंगे आप, एट 17 लिखेंगे। He was married to, she was married to, she was married, M A double R I D, she was married to Ramesh. तो आप क्या लिखेंगे यहाँ, मैरिड टू लिखेंगे। ध्यान रखिएगा यहाँ हमने क्या लिखा है, एट लिखा है, क्योंकि आगे क्या बताई हुई है, एज बताई हुई है। यहाँ हमने टू लिखा हुआ है क्योंकि आगे जिससे शादी हुई है उसके लिए बताया है। They have been married for 5 years, they have been married, they have been married, they have been married for 5 years, for 5 years, 5 साल से क्या है वो शादीशुदा है। They have been married since, they have been, they have been married, M A double R I D, they have been married since 2005, since 2005। तो अलग-अलग जगह अलग-अलग प्रकार के प्रेपोजिशन का प्रयोग करना चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि कौन से प्रेपोजिशन का कहां प्रयोग है। ये एज के लिए हो गया, जिसे शादी के लिए है, फॉर हो गया, और ये क्या हो गया, सिंस हो गया। ठीक है भाई, तो इस प्रकार के क्वेश्चन भी एग्जाम में बार-बार पूछे जा रहे हैं। उसके बाद देखिएगा, there is no cure for, for that disease, for that disease. ठीक है, तो क्या लिख देंगे? There is no cure for, है ना इसमें देखेगा फॉर, ये फॉर का प्रयोग लिख देंगे हम, इसमें कोई दिक्कत नहीं आई किसी तरह की। उसके बाद देखते हैं doing the cooking, I can help you with your computer work as well. Cooking करने के साथ साथ मैं आपके, आपके जो कंप्यूटर का वर्क है उसमें भी हेल्प, तो के साथ साथ, के अतिरिक्त, तो क्या लिखेंगे हम यहां? Besides, B E S I D S, besides doing the cooking, क्या करने के अतिरिक्त, कुकिंग करने के अतिरिक्त, I can help you with your computer work as well, computer में भी कर सकते हो। अब ये होता, अगर एक्सेप्ट का मतलब होता है के सिवाय, एक्सेप्ट का मतलब होता है के सिवाय, except doing the cooking, cooking के अलावा I can do anything, मैं कुछ भी कर सकती हूं, कुछ भी कर सकता हूं, तब आप क्या लिखते हैं? एक्सेप्ट लिखते, के सिवाय लिखते। समझ में आ गया ना? इन दोनों का अंतर समझ में आ गया? बिल्कुल आ जाना चाहिए था। नेक्स्ट देखते हैं question number 24। We got to the station just time to catch the train. Just in time phrase होती है, फ्रेज कौन सी होती है? जस्ट इन टाइम। तो हम लिखेंगे इसमें जस्ट इन टाइम, ये फ्रेज है बिल्कुल सही समय पे, तो क्या लिखते हैं इसको? जस्ट इन टाइम लिखते हैं, याद रह जाएगा। We got to the train, got to the train का मतलब है हम स्टेशन पहुंचे, गॉट टू the station है ना, तो इसका मतलब होता है हम स्टेशन पहुंचे just in time to catch the train, train को पकड़ने के बिल्कुल सही समय पे पहुंचे हम, तो यहां लिख देंगे हम Hari is inferior to, inferior Latin word है ये, इनके साथ किसका प्रयोग होता है? टू का प्रयोग होता है। कहां पढ़ा आपने ये? ये आपने डिग्रीज ऑफ कंपैरिजन में जरूर पढ़ा होगा। इंफीरियर के साथ क्या आता है? टू आता है। उसके बाद सुपीरियर के साथ क्या आता है? टू आता है। जूनियर के साथ टू आता है। सीनियर के साथ क्या आता है? टू आता है। तो ये आप पे याद रखेंगे किसका प्रयोग होना चाहिए था? आई ओ आर है इसके लास्ट में, ठीक है। आई ओ आर वाले word inferior, superior, S U P E R I O, superior, junior, J U N I O R, I O R, I O R, S E N I O R, senior. तो इन सब के साथ किसका प्रयोग करना चाहिए? टू का करना चाहिए, इसलिए इस सेंटेंस में किसका प्रयोग हो गया? टू का हो गया। नेक्स्ट देखिएगा, the company has rejected the workers demand for a rise. For के लिए डिमांड फॉर होता है, ठीक है, किसी बात के लिए आपकी कोई मांग होती है तो उसके लिए किसका प्रयोग करते हैं? डिमांड फॉर। किसका प्रयोग करेंगे? डिमांड फॉर अ राइज।
ये राइज कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच है? राइज यहां कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच है? फटाफट बताइएगा। हालांकि हम आज सोचा यह था कि प्रेपोजिशन से इधर उधर बिल्कुल नहीं हटेंगे, अदरवाइज आप जानते हैं कि एक एक क्वेश्चन सोल्व करने में, उसको बहुत डिटेल से समझाने में हम आधा आधा घंटा लेते हैं, 35-35 मिनट, 25-25 मिनट एक क्वेश्चन में। लेकिन आज हम अलग मकसद से हैं। आज हम ये चाहते हैं कि आपको प्रेपोजिशन का रिवीजन करवा दिया जाए। एग्जाम आपकी नजदीक है तो आप पे बाकी चीजों पे ध्यान नहीं देना चाहेंगे, इसलिए हम भी चाहते हैं कि फटाफट आपका टॉपिक करवा दिया जाए। ए है आर्टिकल, इसके बाद राइट जो है ये नाउन है, बस इतना ही जान लो। Question number 27, these photographs were taken by a friend of mine. मेरे एक दोस्त द्वारा ये ली गई। By a friend of mine, agent के लिए बाई का प्रयोग किया जाता है, और यदि कैमरा भी होता तो विद his camera आ जाता। अपने कैमरा से उसने, मेरे दोस्त ने पिक्चर ली, तो क्या लिखते हैं? By a friend of mine with his camera, तो विद आ जाता, तो बाई होगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट देखिएगा question number 28, they were expecting to announce the sale the next few days. They were expecting, वे आशा कर रहे थे टू अनाउंस द सेल, कि सेल अनाउंस की जाएगी द नेक्स्ट फ्यू डेज, अगले कुछ दिनों में। तो within the next few days, अगले कुछ दिनों में, विद इन लिखेंगे इसमें हम यहां क्या लिखेंगे? Within the next few days. Since नहीं लिखेंगे, अंटिल नहीं लिखेंगे, अंटिल तक का अर्थ होता है, ये तो आगे की बात है, टिल भी ऐसा होता है, तो हम लिखेंगे within the next few days, अगले कुछ दिनों में। I usually go to work on foot, मैं अक्सर, I usually go to work on foot, on foot पैदल, फ्रेज है, इसलिए बहुत ज्यादा, अ, दिमाग लगाने की आवश्यकता नहीं कि पैरों पे या ये सब कुछ नहीं है। क्या है? ऑन फुट फ्रेज है, इसलिए आपको याद रखनी चाहिए। बाई बस, ये भी क्या है? फ्रेज है। बाई ट्रेन, ये भी क्या है? फ्रेज है। बाई एयर, ये भी क्या है? फ्रेज है। बाई एयर, बाई लैंड, ये सब क्या है? बाई है। या कोई प्रेपोजिशन नहीं आएगा, सॉरी कोई आर्टिकल नहीं आएगा। बाई ए ट्रेन नहीं होता है, क्या होता है? बाई ट्रेन। लेकिन इन लगा दें तो क्या लिखेंगे? इन ए बस। यदि बस से पहले यहां कोई आर्टिकल आ गया तो फिर आप क्या लगाएंगे? बाई नहीं लिखेंगे, क्या लिखेंगे? इन लिखेंगे। In a bus. He came in her car, she ही नहीं भी she she came in her car, her car ये सही है, हर है इसलिए क्या लिखा हमने, इन लिखा। She came in her car. अगर यही सेंटेंस होता she came, she came dash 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 bus या फिर कार, तब क्या लिखते, शी केम बाई बस या फिर बाई कार लिखते। ठीक है भाई, चीजें क्लियर हो रही हैं बिल्कुल। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ बढ़ते हैं आगे। They advise him to wait. आप देखिएगा बहुत आसान क्वेश्चन भी एग्जाम में आते हैं, जिसने बेसिक्स अपने क्लियर किए हुए हैं, जितना आपको पढ़ाया हुआ है उसको अच्छे से पढ़ लोगे तो कोई दिक्कत नहीं है। बस आप कॉन्सेप्ट अपने क्लियर रखो, बेसिक्स को क्लियर रखो। They advised him to wait. देखिएगा ये वे वर्ब हैं जो अपने साथ टू इन्फिनिटिव लेती हैं। क्या लेती है भाई? टू इन्फिनिटिव लेती हैं। जैसे एडवाइज वर्ब है, आस्क वर्ब है, ये क्या लेती हैं? टू इन्फिनिटिव लेती हैं। तो वेट था ही, क्या लगा दिया हमने? टू लगा दिया। They advised him to wait. के बाद देखिएगा, the train starts 6:30, so you had better be at the station. The train starts at, fix point के लिए बताया हुआ है, ट्रेन 6:10 पे शुरू होती है, सो you had better, इसलिए आपके लिए अच्छा होगा कि बी एट स्टेशन, आप कहां पहुंच जाएं? स्टेशन पे पहुंच जाएं। जब हम आप लोगों को एट पढ़ा रहे थे थोड़ी देर पहले ही, तब बताया था कि at bus depot, at station, at airport. देखिएगा यहां एट का प्रयोग किया हुआ है, इसलिए आप पे कब तक पहुंच जाएं, 6:10 पे ट्रेन स्टार्ट है तो आप कब तक पहुंच जाएं, और तब तक, कब तक, इस तक के अर्थ में समय बताने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? बाई का प्रयोग करते हैं। कुछ देर पहले ही हमने इसकी चर्चा की थी, तो क्या लिख देंगे बेटा यहां? बाई लिख देंगे। क्या लिख देंगे? बाई 6। क्लियर हो गई भाई? चलो नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, he has been here for Monday. From Monday नहीं लिखेंगे हम, क्या नहीं लिखेंगे? फ्रॉम नहीं लिखेंगे, फ्रॉम नहीं लिखा जाना चाहिए। क्या लिखा जाना चाहिए? सिंस मंडे लिखा जाना चाहिए। इसीलिए पूछा हुआ है आपसे ये, क्या लिखेंगे? सिंस मंडे। हैज बीन, देखिएगा ये जो स्ट्रक्चर है ये अपने साथ क्या लेती है? सिंस और फॉर लेती है। He has been here for 5 days, ये लिख सकते हैं हम, कोई दिक्कत नहीं है। He has been here for 5 days, ये लिखा जा सकता है, कोई समस्या नहीं है। लेकिन यदि यहां लिखा जाए he has been here since July, he has been, he has been here since July लिखेंगे। क्या लिखेंगे बेटा? सिंस जुलाई लिखेंगे। क्लियर हो गई बात यहां कि यहां सिंस क्यों आया, समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ बढ़ते हैं आगे।
Yes, there may be an index at the end of the book. At the end, जब भी आपको इस प्रकार से लिखना हो तो क्या लिखेंगे आप पे? At the end of the day, at the end of the chapter, at the end of the lesson, तो वहाँ आप लिखेंगे at the end of the stairs, सीढ़ियों के लास्ट में, तो क्या लिखेंगे? At the end of the stairs I found him standing there, मैंने वहाँ उसको खड़ा पाया। At the end of the lesson my teacher asked me some important questions, क्या लिखेंगे आप? At the end of the day I take rest. At the end of the day, दिन के अंत में, I take rest. At the end of the session I generally go for picnic कह सकते हैं। मैं जनरली कहां जाता हूं? पिकनिक के लिए जाता हूं, घूमने के लिए जाता हूं। At the end of the month, महीने के अंत में क्या करता हूं? I revise my chapters, I revise my chapters. तो क्या लिखेंगे आप वहां? एट लिखेंगे। तो क्या लिखेंगे आप लोग? एट लिख देंगे। क्लियर हो गई बात भाई? चलो नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ देखते हैं। Question number 34, this is what 34। Have you any good books on botany, lend me. यदि आपके पास ऑन का मतलब अबाउट के अर्थ में होता है, इसलिए यहाँ अबाउट का प्रयोग भी किया जा सकता था। Do you have any book on grammar, do you have any book on literature written by Dr. Ashok Kumar Sharma, one of the best books on literature, one of the best books. ये मैं पूरे दावे के साथ कहता हूँ कि लिटरेचर के लिए बहुत शानदार किताब है Venus handbook of English literature. यदि आप में से किसी बच्चे ने अभी भी वो पुस्तक नहीं खरीदी है तो लिटरेचर पढ़ने वाले हर बच्चे के पास वो किताब होनी होनी चाहिए। बहुत अच्छी बुक हमने लिखी है वो, इंग्लिश में रेन एंड मार्टिन सबके पास होनी चाहिए ग्रामर के लिए, और लिटरेचर के लिए वीनस बुक ऑफ है इंग्लिश लिटरेचर सबके पास होनी चाहिए। तो क्या है? On literature, the book has been written on literature. तो क्या लिखेंगे अपन? लिटरेचर। उसने एक भाषण दिया डेमोक्रेसी पे, he delivered a lecture on democracy, he delivered a lecture on democracy. On यानी अबाउट के बारे में, तो क्या लिखेंगे हम यहाँ? ऑन लिखेंगे। अबाउट भी लिख सकते थे, दोनों ऑप्शन है, कोई दिक्कत नहीं है। New meaning can be derived from, derived के साथ जो फिक्स प्रपोजिशन आता है वो क्या आता है? फ्रॉम आता है। एब्सटेन फ्रॉम, एक वर्ड होता है abstain, A B S T A I N, abstain from. He advised me to abstain from smoking. Abstain का मतलब होता है किसी चीज से दूर रहना। He advised me to abstain from drinking. The doctor advised me to abstain from over eating. He advised me to abstain from smoking. तो फ्रॉम याद रह जाएगा, निश्चित रूप से क्या रह जाएगा, याद रह जाना चाहिए। Derived from, to get from, कहीं से कोई चीज को निकालना क्या होता है, डिराइव्ड फ्रॉम होता है। सेंटेंस का देखिएगा, new meanings can always be derived from good writings. अच्छी जो किताबें लिखी हुई हैं उनसे हर बार पढ़ने पर क्या आता है, नया मीनिंग समझ में आता है। That is called derived from. Next देखिएगा क्वेश्चन नंबर 36। न केवल आपका रिवीजन होना चाहिए बल्कि आपको मजा भी आना चाहिए, आपको कॉन्फिडेंस भी आना चाहिए कि वास्तव में हमारी तैयारी क्या है, बहुत अच्छी है। और ये जो कॉन्फिडेंस आप एग्जाम में अपने साथ लेके जाएँगे, ये कॉन्फिडेंस आपको वहाँ से सफलता दिलाता है। इसीलिए ये क्लास का विशेष मकसद इसीलिए है, अदरवाइज हम आपको प्रेपोजिशन पढ़ा चुके हैं कोर्स में, बहुत अच्छे से करवा चुके हैं। आज इस रिवीजन का मकसद यही है कि आप अच्छे से क्वेश्चन सोल्व करें, आपका कॉन्फिडेंस हाई हो, आपको लगे कि आप एग्जाम के बहुत नजदीक हैं। किसी भी बच्चे को किसी प्रकार की कोई असुविधा, कोई डर भय नहीं होना चाहिए। बहुत आसान क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में। Those who count on, count के बाद ऑन होता है विश्वास करना। Others help generally lose the game. जो लोग दूसरों की हेल्प पे अक्सर विश्वास कर लेते हैं वो गेम को हार जाते हैं, लूज the game. तो काउंट ऑन ये भी क्या है, फ्रेजल वर्ब है। P H R A S L, this is what बेटा, फ्रेजल वर्ब। ये भी फ्रेजल वर्ब है, काउंट ऑन। क्लियर हो जाएगी बात, समझ में आ गई बात, क्या कहना चाह रहे हैं? Those who count on others help, जो दूसरों की हेल्प पर निर्भर करते हैं, जनरली लूज द गेम, वो उनका मामला गड़बड़ हो जाता है। None the brave deserve to be honoured, सिर्फ कौन, ब्रेव जो हैं उनको सम्मान दिया जाना चाहिए। वे <coughs> सॉरी, थोड़ी स्पीड ज्यादा है मुझे लग रहा है ना, स्पीड इसलिए ज्यादा है कि फटाफट ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन हो जाए। None but the brave, none but, ये आपने ट्रांसफॉर्मेशन भी पढ़ा होगा, नन बट, यहां बट जो है वो प्रेपोजिशन का काम करता है, ठीक है। None but the brave deserve to be honoured, तो क्या हो गया यहां, बट का प्रयोग यहां हो गया है। नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन नंबर 38, एन आर्टिकल प्रीसीड्स, कोई प्रीपोजिशन नहीं आएगा। एन आर्टिकल प्रीसीड्स, कोई प्रीपोजिशन नहीं आएगा, ध्यान रखना। प्रेसीड है, सक्सीड है, ये ट्रांजिटिव वर्ब है, इनके बाद प्रीपोजिशन नहीं आता है। लेकिन ध्यान रखने की बात यह है कि यदि इनको पैसिव वॉइस में यूज किया जाए तो बाई प्रीपोजिशन का प्रयोग किया जाता है। देखिएगा, an article, an article precedes a vowel sound, ठीक है, वाउल साउंड से पहले एन आर्टिकल आता है तो हम क्या लिखेंगे? A vowel sound is preceded by, by an article, an article. यदि आप इसको पैसिव वॉइस में बनाएँगे तो किसका प्रयोग करेंगे? बाय का प्रयोग करेंगे। ध्यान दीजिएगा, जिन बच्चों को समझ में नहीं आया वो दोबारा समझें। ये जो वर्ब है, कई वर्ब ऐसी हैं जिनको एक्टिव वॉइस में उनके साथ प्रीपोजिशन नहीं आता है, लेकिन पैसिव वॉइस में उनके साथ प्रीपोजिशन आता है। जैसे अकंपनी वर्ब है, A double C O M P N O, accompany verb है, अकंपनी, ठीक है, तो इसके साथ भी क्या आता है? एक्टिव वॉइस में नहीं आता है, पैसिव वॉइस में आता है, ठीक है। उसी प्रकार से कंप्राइज वर्ब है, C O M P R I S E, active voice में नहीं आता है, किसमें आता है? पैसिव वॉइस में आता है, ठीक है। आप लोगों ने तैयार की होंगी, ये नहीं की हुई तो अभी भी आपके पास समय है, आप ऐसी वर्ब्स को जरूर ढूंढ लें जिनमें एक्टिव के साथ नहीं होता है और पैसिव में होता है, क्योंकि वहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा हुआ। देखो एक तो यही है, एक आगे और भी है, तो क्या आएगा इसमें? A vowel sound is preceded by, passive बनाएँगे तो क्या लिख देंगे? Is preceded by an article. समझ में आ गई होगी बात भैया आपके। तो चलो इसमें नो प्रीपोजिशन आपका जो है वो आंसर हो जाएगा। Question number 39, he came back within an hour, एक घंटे के अंदर अंदर। ये विद इन का प्रयोग है, विद इन प्रीपोजिशन के रूप में यूज हुआ है। He came, he came within, क्या लिखेंगे अपन इसमें? Within an hour, the appointed time, of the appointed time, appointed time के एक घंटे के अंदर अंदर। क्या है सेंटेंस देखिएगा, he came back within an hour of the appointed time. क्या लिखेंगे इसमें अपन? ऑफ लिखेंगे। समझ में आ रही बात? क्या है? टिल, अंटिल, बाई वगैरह का कोई मतलब यहाँ नहीं है। आगे बढ़ते हैं, question number 40, when she smiles who can be angry with her, who can be angry with her. आपके पास आंसर ऐसे आने चाहिए, देखते ही फटाफट टिक करने चाहिए। इतनी अच्छी तैयारी आप लोगों की है। एंग्री विद, हैप्पी विद, इनके साथ विद फिक्स प्रीपोजिशन है। एंग्री विद, हैप्पी विद, किसका प्रयोग है? Pleased with, P L E A S D, pleased, with, ठीक है, तो इसके साथ क्या होना चाहिए? When she smiles who can be angry with her, जब वो मुस्कुराती है तो उनसे कौन नाराज हो सकता है, इतनी अच्छी मुस्कुराहट उनकी है। नेक्स्ट देखिएगा question number 41, he bought a watch for, पैसे देके जब आप कोई चीज खरीदते हैं तो उसके लिए इनटू या इन का प्रयोग नहीं करेंगे, क्या करेंगे? फॉर का प्रयोग करेंगे। He bought a watch for, क्या लिखेंगे? 3000 रुपीज फॉर लिखेंगे, ऐसा नहीं कहेंगे in 3000 rupees. At 30 rupees a dozen तो हो सकता है, इकाई बताने के लिए, <clears throat> यूनिट बताने के लिए एट का प्रयोग किया जा सकता है, रेट बताने के लिए एट का प्रयोग किया जा सकता है, दर बताने के लिए एट का प्रयोग किया जा सकता है। I bought these mangoes at 40 rupees a dozen, ठीक है, तो क्या लिखेंगे अपन? एट 40, तो वहाँ लिख सकते हैं, लेकिन सीधा सीधा आपको लिखना हो तो किसका प्रयोग करेंगे? फॉर का प्रयोग करेंगे। Is it clear? समझ में आ गई चीजें? चलो नेक्स्ट बढ़ते हैं, आगे देखते हैं इससे आगे। Question number 41, he was surprised at, ये क्वेश्चन पहले भी आ गया है और दो तीन बार रिपीट हुआ है, हो सकता है कि इस बार आपको भी एग्जाम में यही पूछ लें। He was surprised at what she said. Next देखिएगा 44, did you get that book, did you get that book Surbhi, क्या आपने वो किताब ली किससे? सुरभि से, from Surbhi. Did you get that book from Surbhi, क्या आपने सुरभि से वो बुक ली? ठीक है, ये ऐसे भी हो सकता था did you give that book, अगर ये ऐसा होता तो क्या होता भाई बताइएगा। Did you give, did you give that book Surbhi, S U R B H I, question लगा देंगे, क्या लिखेंगे? Did you give that book to Surbhi, ये क्या लिख देंगे हम यहाँ? टू लिख देंगे। चीजें समझ में आ गई हैं भाई, एकदम क्लियर है, क्योंकि वो देनी है उसको, वो वहाँ से लेनी है। तो फ्रॉम सुरभि, सुरभि से, और ये सुरभि को, तो ये इसमें को लिख देंगे भाई, ठीक है। चलो आप लोग देख रहे होंगे कि बार-बार ये इस तरह से क्या देख रहे हैं, मैं माइक की बैटरी देख रहा हूँ, कहीं ऐसा नहीं हो कि मैं बोलता रहूँ और आपको सुने ही नहीं। कल भी ऐसा ही हुआ था कि क्लास अचानक बीच में रुक गई थी क्योंकि माइक की जो बैटरी है वो डिस्चार्ज हो गई थी और ऑडियो बिल्कुल बंद हो गया था, इस वजह से। तो इसलिए हम चाह रहे हैं कि आज हम, अ, चेंज कर लेंगे, ठीक है, इसकी बैटरी चेंज कर लेंगे और क्लास को क्या रखेंगे, कंटिन्यू रखेंगे। नेक्स्ट देखिएगा, I was tired, I was tired the end of the day, क्या लिख देंगे? At the end of the day. I was tired at the end of the day. At the end हमने थोड़ी देर पहले बहुत सारे एग्जाम्पल आपको दिए थे। At the end of the day, at the end of the lesson, at the end of the month, at the end of the year, बहुत सारे एग्जाम्पल्स हमने आपको दिए थे। तो क्या लिख दिया हमने यहाँ? एट लिख दिया, इसलिए इसको दोबारा एक्सप्लेन करने की कोई आवश्यकता नहीं है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 47 पे। प्रीफर, प्रीफर के साथ क्या आता है? टू आता है। I prefer milk to tea. Prefer का मतलब होता है मैं दूध पसंद करता हूं किसकी बजाय? चाय की बजाय। I prefer to, prefer के बाद में क्या आता है? टू आता है। समझाएँगे और बहुत सारे एग्जांपल्स हो सकते हैं। प्रीफर के बाद में क्या आता है? टू आता है। <clears throat> I prefer to, refer to, एक वर्ड और होता है refer to. He was referred to, आगे कोई हॉस्पिटल वगैरह का आप लिख सकते हैं। The question was referred to the president, the question was referred, the issue was referred to the president. तो रेफर के बाद भी क्या आता है? टू आता है। प्रीफर के बाद भी क्या आता है? टू आता है। It has been ages, बहुत दिन हो गए हैं। It has been ages का मतलब होता है सदियों बीत गई हैं, जमाने बीत गए हैं। एजेस का मतलब क्या है यहां? बहुत समय हो गया है, जमाने बीत गए हैं। It has been ages since I sang last. Since, तब से। सिंस वाले हमने क्वेश्चंस टेंस में भी बहुत सारे किए थे। सिंस, ठीक है, तो सिंस की ये जो फ्रेज होती है इधर वाली, ये किसमें होती है? पास्ट सिंपल में होती है। ये किसमें होती है बेटा? पास्ट सिंपल में होती है। और ये जो आपकी होती है ये हैज प्लस थर्ड फॉर्म में होती है। It has been ages since, बहुत समय बीत गया है जब मैंने आखिरी बार गाया था। I must apologise for being late. I must, मुझे क्षमा मांगनी चाहिए, मुझे अपने आप का अपोलोजाइज क्या होना चाहिए? क्षमा होनी चाहिए, क्षमा मांगना चाहिए। किसके लिए? फॉर बीइंग लेट, लेट होने के लिए। I must apologise for being late. I must apologise for doing this. I must apologise for not keeping my promise. अपना वादा नहीं निभाने के लिए मुझे माफी मांगनी चाहिए। I must apologise for not keeping my promise. Clear होगी बात भाई? फॉर, लेकिन I must apologise to my friends, मुझे अपने दोस्तों से माफी मांगनी चाहिए। Then you have to write to, तब आपको क्या लिखना चाहिए? टू लिखना चाहिए। I must apologise to my friends, I must apologise to my students, मुझे अपने स्टूडेंट से माफी मांगनी चाहिए यदि मैं कोई गलती करता हूं तो, लेकिन कोशिश ये रहती है कि मेरे जीवन में ऐसा कभी कोई पल नहीं आए कि मुझे आप लोगों को ये कहना पड़े कि सॉरी मैं ये नहीं कर पाया। मैं पूरी कोशिश करता हूं कि आप लोगों को मैं मैक्सिमम देने की कोशिश करता हूं, आप लोगों के साथ एग्जाम तक, एग्जाम के बाद तक, आपके सिलेक्शन तक, आपके सिलेक्शन के बाद भी आप लोगों के साथ बना रहना चाहता हूं। आप लोगों की जो ऊर्जा है, आप लोगों की जो हिम्मत है, आप लोगों की जो ताकत है, उसको मैं हमेशा फील करना चाहता हूं। और ये ईमानदारी की बात है, ये आप लोगों की ताकत ही है, आप लोगों की जो ऊर्जा है, आप लोगों का जो जुनून है, ये वो जुनून है जो हर अध्यापक को ताकत देता है, एनर्जी देता है। अदरवाइज हम नहीं पढ़ाएं तो भी कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन आप लोगों की जो आशाएं हैं, आप लोगों के जो सपने हैं, आप लोगों से हमारे जो वादे किए हुए हैं, वो वादे हमें रुकने नहीं देते हैं। और आप लोगों के भी जो अपने माँ-बाप से किए हुए वादे हैं, आप लोगों के भी जो अपने आप से किए हुए वादे हैं, आप लोगों के भी जो अपने समाज से किए हुए वादे हैं, आप लोगों के भी जो अपने आप से, अपने परिवार से, अपने दोस्तों से, अपने हस्बैंड वाइफ से, अपने मम्मी पापा से जिन जिन से वादे किए हुए हैं, उन वादों की कदर रखना सीखिएगा, उन वादों के लिए जीना सीखिएगा। अदरवाइज नहीं करोगे तो भी कुछ नहीं है। हर आदमी कहीं से कुछ न कुछ जी लेता है, कहीं से कुछ भी कर लेता है, लेकिन दूसरों के लिए जीना, दूसरों के वादों के लिए जीना बहुत बड़ी बात है। एक अलग प्रकार की ऊर्जा आप लोगों में अनुभव होगी और वो ऊर्जा आप लोगों को बहुत आगे तक लेके जाएगी। And you will never feel to apologise to your kids and kins. कभी आप लोगों को माफी मांगने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अपोलोजाइज का मतलब क्या होता है? माफी मांगना। फॉर और टू का प्रयोग इसके साथ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 50, पचासवां क्वेश्चन देखते हैं। The train is running behind time, समय से पहले, ठीक है, पीछे चलने को क्या कहते हैं? Running behind, B E H I N D. Late होने को क्या कहते हैं? रनिंग बिहाइंड टाइम, ठीक है, रनिंग बिहाइंड होता है। Next, his house is very different from, different के साथ क्या आता है? फ्रॉम होता है, किसी चीज से अलग होना, एक वेरी फ्रॉम होता है, ठीक है, very, V A R Y, very का मतलब भी क्या होता है? डिफरेंट होना। एक वी ई आर वाई होता है, वो अलग होता है वी ई आर वाई, एक होता है वी ए आर वाई, ठीक है, ये भी डिफरेंट ही होता है। तो इसके साथ नेक्स्ट देखिएगा, He is entirely absorbed in his studies, पूरी तरीके से डूब जाना क्या कहलाता है? इन कहलाता है, अब्जॉर्ब इन होता है। ही इज एंटायरली, पूरी तरीके से डूबा हुआ है, किसमें? अपनी पढ़ाई में। तो अब्जॉर्ब के साथ क्या लिखेंगे आप? इन लिखेंगे। ही इज एंटायरली, पूरी तरीके से, इन हिज स्टडीज। सामान्यतः स्टडी वर्ड का प्रयोग प्लूरल में किया जाता है, तो हम लिख देंगे he lives, he lives by begging, he lives by begging. वो बाय का प्रयोग होता है। He earns by teaching in private school, he earns वह कमाता है by teaching in private school, ठीक है, तो वहाँ बाय का प्रयोग होता है। यहाँ हम किसका प्रयोग कर रहे हैं? बाय का। लेकिन cows live on grass, cows, cows lives, sorry live plural है ना, तो क्या आएगा? लिव आएगा। काउज लिव ऑन ग्रास, लेकिन गाय किस पे जिंदा रहती है? घास पे जिंदा रहती है। अंतर समझ लीजिएगा दोनों का, ठीक है। लिव्स बाय बेगिंग, वो क्या बता रहा है? प्रोसेस बता रहा है, और ये किस पर निर्भर है, उसके लिए किसका प्रयोग किया जाता है? ऑन का प्रयोग किया जाता है। We must live on minimum resources, we must live on minimum resources. हमें कम से कम साधनों पर जिंदा रहना चाहिए, बहुत ज्यादा तड़क भड़क की आवश्यकता नहीं होती है। हम सब लोग बहुत सामान्य लोग हैं, इसलिए किसी भी प्रकार की तड़क भड़क के फड़केबाजी की कोई आवश्यकता नहीं होनी चाहिए। मैं आपको समझा ये रहा हूँ कि लीव के साथ ऑन का भी प्रयोग किया जा सकता है और बाई का प्रयोग भी किया जा सकता है। नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन नंबर 54, were there many people inside the meeting, of the meeting, with the meeting, नहीं, at the meeting, at the meeting, at office, at the meeting, at airport, ठीक है, इसके लिए किसका प्रयोग करते हैं? एट का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 55, आप लोग भी आंसर कीजिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर आप कर लीजिएगा जब तक मैं एक बार माइक चेंज कर लेता हूँ, ठीक है। आप फटाफट इसका आंसर कीजिएगा, बस कुछ सेकंड में ही मैं आप लोगों के यहाँ वापस उपस्थित हो जाऊँगा।
यस, आवाज आ रही होगी अब? ठीक है, वापस से हम अपनी प्रक्रिया को आगे बढ़ाते हैं और चीजों को फिर से आगे लेके चलते हैं। Helping the poor, we help students also. Besides के अतिरिक्त, पहले भी हमने इसको देखा था, क्या प्रयोग करेंगे हम इसका? बिसाइड्स लिख देंगे, के अतिरिक्त। बिसाइड का मतलब होता है के अतिरिक्त, इसका मतलब होता है के अतिरिक्त। बिसाइड्स हेल्पिंग द पुअर, गरीब लोगों की हेल्प करने के अलावा, उनके अतिरिक्त we help students also, students की भी हम क्या करते हैं? हेल्प करते हैं। अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Divide these 12 mangoes the 3 boys. आसान सा क्वेश्चन है। बिटवीन और अमंग का अर्थ है, किसका प्रयोग करेंगे? यहां देखिएगा 3 बॉयज है, तो किसका प्रयोग कर देंगे? अमंग द 3 बॉयज। क्या लिख देंगे भैया? अमंग द 3 बॉयज लिख देंगे। जो जो बच्चा तैयारी कर रहा है ये उसका सबका सही होना चाहिए, किसी का भी गलत नहीं हो सकता है। नेक्स्ट देखिएगा, he is on the committee, on is, ये पूछा है कि इसमें ऑन कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच है, तो ऑन इसमें प्रेपोजिशन है। हालांकि ये पार्ट ऑफ स्पीच वाले टॉपिक में ज्यादा उचित बैठता है। यहां he is on the committee, he is in the committee नहीं होता है। He is on the committee का मतलब ये नहीं होता है कि वो कमेटी के ऊपर है, कमेटी का हेड है। It does not mean this, इसका ये बिल्कुल भी मतलब नहीं है। इसका मतलब ये है he is a member, M E M B R, he is a member of the committee है इसका मतलब। इसका मतलब क्या है? He is the member of a committee. He is on the party, कोई पार्टी होती है, जो पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं, उनके लिए भी किसका प्रयोग कर देते हैं? ऑन का प्रयोग कर देते हैं। ये था आपका। अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Yes, who did you give the money, who did you give the money to, आपने मनी किसको दिया? अभी थोड़ी देर पहले हमने लिखा था सुरभि वाला सेंटेंस, तो क्या लिखा था हमने? फ्रॉम सुरभि। क्या लिखा था भाई हमने? फ्रॉम सुरभि, सुरभि से। अब किसको, किसी को दे रहे हैं तो क्या लिखेंगे? टू लिख देंगे। अगर यही सेंटेंस होता who did you get the money, अगर ये होता मानो who, who did you get the money, और यहां आपके पास ऑप्शन होते और यही ऑप्शन मानो चारों के चारों यही ऑप्शन है। अब क्या लिखते आप इसमें? Who did you get the money from, प्राप्त किया है, किससे प्राप्त किया है, या क्या लिख देंगे? फ्रॉम लिख देंगे। क्लियर भाई चीजें? चलो नेक्स्ट देखिएगा।
Tagore was awarded, awarded नहीं बोलेंगे, क्या बोलेंगे? अवॉर्डेड बोलेंगे the Nobel Prize for literature. क्या लिखेंगे? फॉर लिटरेचर, इन लिटरेचर नहीं लिखेंगे। साहित्य में उनको नोबेल प्राइज मिला ऐसा नहीं लिखेंगे, क्या लिखेंगे? साहित्य के लिए नोबेल प्राइज मिला। क्या लिखेंगे अपन? Tagore was awarded the Nobel Prize for literature, for science, for physics, for लिखेंगे इसमें, ठीक है, फॉर पीस, शांति के लिए। Next, next question, student should be asked to write only in ink. देखो एग्जाम में पूछा हुआ ये भी, क्या लिखेंगे इसमें? स्टूडेंट्स शुड बी आस्क्ड, बच्चों को कहा जाना चाहिए to write only in ink. क्या लिखेंगे अपने यहां? इन इंक लिखेंगे, ओनली इन इंक। इसलिए इस पे वापस चर्चा नहीं करेंगे, कर ली थी हमने पहले इसमें। Ravi is married to a cousin of mine. हमने मैरी के लिए आपको तीन चार बताए थे, तो वहां आपको समझाया था किसका प्रयोग होगा, टू का प्रयोग होगा। She was married at 17, उसकी 17 साल की उम्र में शादी हो गई। She has been married for 5 years, वो 5 साल से शादीशुदा है, ठीक है। तो ये उसमें टू वाला प्रयोग भी हमने समझा दिया था आपको। नेक्स्ट चलते हैं भाई, next, it is hardly 10 years the reform was introduced, since the reform was introduced. 10 साल हुए हैं जब से रिफॉर्म क्या हुए हैं, इंट्रोड्यूस हुए हैं। Since the reform was introduced. ये ज्यादा अच्छा तो ये रहता, it has hardly been 10 years, it has hardly been 10 years, ये ज्यादा सही सेंटेंस होता, लेकिन अपन क्या कर सकते हैं, the sentence has been asked in the examination, sentence तो एग्जाम में पूछा हुआ है, आरपीएससी ने पूछा है फर्स्ट ग्रेड Second Grade के किसी एग्जाम में। आज के जितने भी क्वेश्चंस हैं, हर एक क्वेश्चन हमने आरपीएससी की जितनी भी एग्जाम हुई है फर्स्ट और Second Grade के सारे क्वेश्चन उठा लिए और वो सारे क्वेश्चन आपसे करवा रहे हैं, तो ये वहीं से क्वेश्चन पूछा हुआ है, इसका प्रयोग सिंस हो जाएगा, ठीक है भाई। नेक्स्ट देखिएगा, the secretary was asked to give away the prizes, give away the prizes, ये भी फ्रेजल वर्ब है। गिव अवे का मतलब होता है डिस्ट्रीब्यूट करना, गिव अवे का मतलब क्या होता है, डिस्ट्रीब्यूट करना। तो मैंने आपको पहले ही समझाया कि फ्रेजल वर्ब जो होती हैं ये भी आपको प्रेपोजिशन के रूप में भी पूछी जा सकती हैं, ठीक है। तो गिव अवे यहां आ गया। एक वर्ड होता है गिव इन, याद करना रे, गिव इन। एक वर्ड होता है गिव अप, ठीक है। कुछ अच्छी फ्रेजल वर्ब है, आपको याद करनी चाहिए। Next, We haven't been to the theatre for नहीं सिंस मंथ्स, ठीक है, सिंस मंथ्स, ठीक। नेक्स्ट देखिएगा, I have not seen you since September, since September, इसको देखना भाई एक बार, उसमें कुछ लिखा हुआ क्या, we haven't been to the theatre for months, महीनों से, ठीक है, क्योंकि इसमें निश्चित नहीं है ना, और इसमें देखिएगा इसमें क्या है, सिंस है, तो ये ध्यान रखना ना भाई, ठीक है, तो थोड़ा सा करेक्शन कर लेना भाई आप लोग, समझ तो गए होंगे चीजें। चलो नेक्स्ट देखते हैं। Prefer, we prefer travel from, we prefer to travel by train, क्या लिखेंगे, बाई ट्रेन। देखो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग नहीं है क्या, क्या दिया हुआ है, प्रीफर दिया हुआ है, तो बच्चा क्या समझेगा, प्रीफर के साथ क्या आना चाहिए, प्रीफर कि क्या आना चाहिए, टू है। हम यहां से याद करके जाते हैं प्रीफर के साथ टू, प्रीफर के साथ टू, और प्रीफर आपने देखा, और इसमें हालांकि इसमें ऑप्शन में टू नहीं है, लेकिन टू होता तो ज्यादातर बच्चे क्या लिख देते, टू लिख देते। ज्यादातर बच्चे क्या लिख सकते थे, टू लिख सकते थे। टू तो आ गया भाई यहां, ये तो ट्रेवल के बाद ट्रेन है, तो ये बाई ट्रेन है, इसलिए प्रेपोजिशन तो ट्रेन के साथ पूछा है, नहीं कि किसके साथ पूछा है, प्रीफर के लिए पूछा है। तो ये बहुत आवश्यक है ध्यान रखना इस प्रकार की चीजें, एक आध क्वेश्चन गलत हो जाएगा दिक्कत हो जाएगी। I can not step, I can not stop, मैं नहीं रुक सकता। I am in a hurry, phrase होता है इन ए हरी एक फ्रेज है, जल्दी में होना। In a hurry, in a hurry, H U double R Y, in a hurry का मतलब क्या होता है, जल्दी में होना। इस क्वेश्चन को कई बार आर्टिकल के लिए पूछते हैं, यहां पूछते हैं कि इसमें क्या आना चाहिए, तो आर्टिकल के लिए भी पूछते हैं। इन ए हरी क्या होता है, फ्रेज होता है, एक फ्रेज है ये, जल्दी में होना। The car us ram into, देखो यहां भी एक प्रीपोजिशन रैम इनटू का मतलब होता है, कई बार आपने नहीं सुना, ठुक गई गाड़ी, किसी को गाड़ी किसी के अंदर दबा देना, उसको क्या कहते हैं, रैम कहते हैं, रैम इनटू। तो ये तो ठीक है, ram into the back of our vehicle, गाड़ी हमारी गाड़ी का जो पीछे का हिस्सा था उसमें ठुक गई। कौन सी car, the car behind us, car जो हमारे पीछे थी वो कार। देखिएगा दो प्रेपोजिशन है, एक बिहाइंड है और एक क्या है, इनटू है। समझ में आ रही बात? The car behind us, car जो हमारे पीछे थी वो कार ठुक गई किसमें, back of our vehicle. Next देखते हैं हमें, We walked the canal by a foot bridge. <clears throat> हमने कैनल को पार किया। कैनल, कैनल का मतलब नहर वगैरह होती है, तो फुट ब्रिज होता है उसके जरिए हमने उसको पार किया, तो किसका प्रयोग हो जाएगा? A C R O double S. किसका प्रयोग हो जाएगा? Across. A C R O double S, across बताया था, इस प्रकार से इस पार से उस पार तक जाना का मतलब क्या होता है? अक्रॉस होता है। क्लियर है भाई ये बात? ठीक है। रोड को पार करना, नदी को पार करना, कैनल नहर को पार करना, पुलिये को पार करना, तो ये क्या होते हैं? अक्रॉस का प्रयोग इनके लिए ज्यादा किया जाता है। Yes, I quite agree with you. I quite agree with you. Agree के साथ फिक्स प्रीपोजिशन क्या होता है? विद का प्रयोग होना चाहिए। ऑन दैट इश्यू, उस मामले पर, तो वहाँ किसका प्रयोग कर देंगे? ऑन का प्रयोग कर देंगे, लेकिन यहाँ किसका प्रयोग होना चाहिए? विद का प्रयोग होना चाहिए। नेक्स्ट देखिएगा, take the book the table. Take the book, इस बुक को ले लीजिएगा, कहाँ से? टेबल से। तो टेक ऑफ होता है, ओ डबल एफ, किसी चीज को किसी चीज से सेपरेट कर देना, किसका प्रयोग होता है? ऑफ का प्रयोग होता है। ठीक है। He fell off the ladder, सीढ़ी से गिर जाना, अलग हो जाना, तो किसका प्रयोग करते हैं? ऑफ का प्रयोग करते हैं। तो ये आपका क्या है? टेक ऑफ। ठीक है, वहाँ से यहाँ लेना। आगे चलिएगा भाई। Next, aspire to, fix preposition पूछे हुए हैं। कुछ फिक्स प्रपोजिशन है, उनको तो देखते ही आंसर आ जाना चाहिए, उसमें कोई बहुत ज्यादा इधर उधर की बातें नहीं है। क्वेश्चन देखा, वर्ब देखी और फटाक से क्या किया, आंसर किया। He aspires to that well paid situation. He aspires to that, उसकी इच्छा किसको पाने की है? उस वेल पेड सिचुएशन की। ठीक है, वेल पेड, जहाँ अच्छा पे किया जा रहा है उस सिचुएशन के लिए। नेक्स्ट देखिएगा, ए जज शुड डील। देखिएगा इसमें भी डील जो वर्ब है ये भी फ्रेजल वर्ब है। एक वर्ड होता है deal in, D E A L D E L, deal in, ये होता है किसी चीज का व्यापार करना किसी में। डील इन का मतलब होता है व्यापार करना। जैसे he deals in rare books, he deals in rare books, वो किसमें किसका व्यापार करता है? बहुत ही एंटिक जो बुक है उनमें व्यापार करता है, तो किसका हो जाएगा इसमें? Deal in, he deals in.
He deals in rare books, he deals in rare books, ठीक, ये तो डील इन होता है। एक होता है deal with, D E A L, deals with. The poem deals with nature, इस पोएम में नेचर के बारे में बताया हुआ है। The poem, the poem deals with, the poem deals with nature, ठीक है। एक होता है डील आउट, एक वर्ड होता है deal out, D E A L, deal out. इसका मतलब होता है किसी चीज को डिस्ट्रीब्यूट करना, डील आउट होता है, ठीक है। तो ये यहाँ ठीक बैठता है, अ जज should deal out equal justice. एक जज को क्या बांटनी चाहिए? इक्वल जस्टिस। तो ये डील आउट का मतलब होता है देना, प्रदान करना, बांटना। तो क्या लिखेंगे हम यहाँ? अ जज शुड डील आउट इक्वल, समान। इक्वल का मतलब क्या है? समान। जस्टिस टू ऑल, जस्टिस क्या है? न्याय है। तो क्लियर हो गया भैया। ऐसा भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेंगे, पूछा हुआ है ही ये। I shall do it with pleasure, मैं इसको खुशी खुशी से करूँगा। I shall do it with pleasure, मैं इसको बहुत खुशी खुशी से करूँगा। I shall do it with pleasure, with enthusiasm. I shall do it with E N T H U S I A S M, enthusiasm. I will do it with enthusiasm, ठीक है, विद हाई स्पिरिट्स, पूरे जोश के साथ। तो विद का प्रयोग करते हैं यहां, ठीक है। ये भी भाई बहुत अच्छा सेंटेंस है। द कमेटी कंप्राइजेज, ये जो वर्ड है यहां, ये जब एक्टिव वॉइस में होता है तो इसके साथ कोई प्रपोजिशन नहीं होता है। The committee comprises man of widely, क्या लिखा हुआ आगे, डिफरेंट व्यूज, ठीक है, लेकिन is comprised of हो सकता है, is C O M P R I S E D, is comprised of, ऐसा हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं। Is composed of, कई बार is comprised of को सही नहीं मानते और क्या मानते हैं, is composed of, is composed of, C O M P O S D, is composed of, consisted of, is consisted of, ठीक है। तो ध्यान रखना इसमें यहाँ कोई प्रेपोजिशन नहीं आएगा। कंप्राइज मैंने आपको दो तीन बार पहले भी कह दिया है कि आप लोग इस प्रकार की जो लिस्ट आपके पास है, एक्टिव में कहाँ होती है और पैसिव में कहाँ होती है। बहुत सारी वर्ब ऐसी हैं जिनमें एक्टिव में प्रेपोजिशन नहीं आता है, पैसिव में आता है। मैंने आप लोगों को कोर्स के साथ करवाई है ये, तो एक बार आप उस लिस्ट को वापस से अपने को रिफ्रेश कर लीजिएगा एग्जाम में जाने से पहले। हो सकता है कि यहाँ से कोई क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाए।
I was finally cured of, cure for, वो हमने नाउन के लिए लिखा था, there is no cure for this disease, यहां he is finally cured of, ध्यान दीजिएगा इसका, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस देखिएगा, आखिरकार वो, हम्म, ठीक हो गया, द हैबिट ऑफ ड्रिंकिंग, किससे? अपनी ड्रिंकिंग के हैबिट से ठीक हो गया। Next sentence, virtue of the power vested in, वहां से पूछे नहीं पूछे, यहां से जरूर पूछते हैं, वेस्टेड इन, ठीक है, किसी का किसी में कोई ताकत निहित होती है, पावर निहित होता है, उसके लिए इसका प्रयोग करते हैं, वेस्टेड इन का प्रयोग करते हैं। तो ये क्या आ गया? इन। और यहां होता है by the virtue of the power vested in me, किसके दम पे? जो पावर मेरे को दिए हुए हैं उनके आधार पर, उसके लिए कहते हैं by the virtue of the power vested in me I hereby order, मैं ये आदेश देता हूं कि, आगे फिर क्या देता है वो खाली छोड़ा हुआ है, इसलिए यहां आता है बाय द वर्च्यू ऑफ, ठीक है, वेस्टेड इन, दो प्रेपोजिशन इसमें, कोई भी प्रेपोजिशन आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। आगे देखिएगा, he can be compared to a lion, he can be compared to, तो कंपेयर्ड के साथ विद प्रेपोजिशन भी सही माना जाता है, ठीक है, और इसमें है भी, तो इसलिए ये थोड़ा सा इस प्रकार का है जिसमें दोनों को मानना चाहिए। हालांकि टू, यहां इसका आंसर क्या माना हुआ है, टू माना हुआ है कंपेयर्ड विद, ठीक है, दोनों ठीक है, इसमें कोई समस्या नहीं आनी है। Freedom was brought at the cost of many lives, किस कीमत पे? एट द कॉस्ट ऑफ, ठीक है, स्वतंत्रता जो हमें मिली है वो कहां मिली है? At the cost of many lives, बहुत लोगों की जिंदगी के बाद, बहुत लोगों की जिंदगी की कीमत पे, बहुत लोगों के बलिदान के बाद हमें क्या मिली है? आजादी मिली है। और ये है आज की इस क्लास का last question. I shall leave for London, leave for phrasal verb है रवाना होने के अर्थ में, किसके अर्थ में भाई? रवाना होना के अर्थ में आता है I shall leave for London, ठीक है। तो ये इस प्रकार से हमने, अ, सभी क्वेश्चंस को ले लिए, प्रेपोजिशन के जो RPSC first grade second grade में जो पूछे हुए थे उन सभी क्वेश्चंस को हमने ले लिया है। और आप एक बार इन सबको अच्छे से देख लें, समझ लें और भी अपनी तैयारी अच्छे से करें और बहुत शानदार तरीके से आप लोग एग्जाम देके आए। Thank you, thank you very much.